सब्सक्रणाарत एक सपोर्च शुरू करते हैं आज क्लास आज हम लोग पढळने वाले हैं क्लास थे हिस्ट्री तो देखते हैं क्या है इसमें आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर फॉर पढ़ने वाले है भारत में राश्टवात ना किसी निश्चित सीमा में रहने वाले समुदायों के बीच राजनीतिक, आर्थिक, समाजिक, संस्किर्थिक एक्ता की भावना को राष्टबाद करते हैं किसी निश्चित सीमा में रहने वाले लोगों के राजनीतिक, आर्थिक, समाजिक और संस्किर्थिक भावना की एक्ता यानि सब में एक जूटता हो यानि कुल मिला के ये कहा जाए जब देश के लोगों में क्या हो जाए अपने देश के प्रति सोचने लगे अपने विखास के प्रति सोचने लगे तो इसको हम लोग करते है राष्टबाद ठीक है अब राष्टबाद होने के लिए किन-किन तत्वों का होना आवस्यक है यह यों कहें कि इन-किन बातों पर निर्भर करता है तो पहला जो है एक निश्चित सीमा एक निश्चित सीमा होनी चाहिए राष्टबाद का विकास के लिए दूसरा एक निश्चित सीमा को एक भगौलिक सीमा भी कर सकते हैं किसी भी देश के सीमा के अंदर के लोग ही अपने देश के बारे में सोचेंगे ना कि बाहर के लोग तुसरा एक एतिहासिक विकास का प्रराम लोगों में एक विकास का उदय होना चाहिए तब ही जाके राष्टबाद का विकास होगा और तिसरा जो most important है कि लोगों में राजनीतिक, समाजिक, आर्थिक और संस्कृतिक एकता होनी चाहिए एक जुटता होनी चाहिए देश के लोगों में अगर देश के लोग एक जुट नहीं होगे तो ये फिर राष्टबाद का विकास नहीं होगा अब हम लोग देखेंगे भारत में राष्टवाद का परणम कैसे हुआ तो कब से हुआ जो हम देखते हैं कि 1857 के पहले कोल विद्रो हुआ था नील विद्रो पवाना विद्रो संथाल विद्रो ये जो था ये भी क्या था एक राष्टवाद का विकास था ये बिद्रो भी क्या था राष्टवाद ही था राष्टवाद का कारण ही था जिसके कारण ये बिद्रो हुए अलग-अलग छेत्रों में अलग-अलग तरह की जनजातिया रहती थी या फिर लोग रहते थे जिन पर अंग्रेजों ने जुल्म किया और वो अपनी स्वतंत्रता के लिए उनके खिलाफ लड़े एक जुट होकर लड़े तो हम कह सकते हैं कि यह क्या था राष्टवाद था उसके बाद 1857 के बाद तो राष्टवाद का मुल रूप से विकास हुआ 1857 के बिद्रों में हम लोगों ने पढ़ा था कि अलाग अलाग छेत्रों में अपने लिडर जो थे नेता जो थे जमिंदार थे अपने एरिया का बचाओ करते थे अपने रियासत का बचाओ करते थे और बचाव करते हुए अंग्रेजों से लड़े थे तो यह जो था वह अपने एरिया के लोगों में उन लोगों का क्या था राश्टवाद की भावना थे कि अपना एरिया जो था अंग्रेजों को नहीं देना है तो एक तरह से वह भी एक राश्टवाद का विकास है था इसक में कॉंग्रेस का बहुत बड़ा योगदान था जब 1850 में यह विंद्वरा कॉंग्रेस के अस्थापना की गई तो कॉंग्रेस पार्टी में बहुत सारी लीडर ऐसे हुए या सारे लीडर से हुए जो राष्टबाद के परचार परसार में भूमिका निवाया और उन्हीं के द्वारा राष्टबाद का विकास हुआ इसके बाद गांधी जी जब गांधी जी आते हैं सावत फिर्गा से और कॉंग्रेस से जुड़ते हैं तो गांधी जी ने पूरे देश्ट की राष्टबाद के जो कारण है उस पर आजिये देखते हैं भारत में राष्टबाद के उध्य का कारण क्या क्या था तो पहला कारण जो था वो था अंग्रेजी समराज के बिरूद असंतोस भारत के लोग में इस टाइम में बिरूजगारी बेकारी जैसी बहुत सारी समस्य देखा करते थे भारत के लोगों का है जो अंग्रेजी लोग थे उनको अच्छे अच्छे पदों पर रखा जैता था और भारत के लोगों को नहीं रखा जाता था यहीं कारण था कि भारत के लोगों में असंतोस हो गया और वो इस ब्योस्ता से अलग हटना चाहते थे और एक अलग भारत का निर्मान करना चाहते दूसरा कारण जो था वो था आर्थिक कारण बहुत important कारण आर्थिक कारण ठीक है इसमें कुछ point है उसपे ध्यान दिया जाएगा आर्थिक कारण क्या था कि जब भारत के लोग आर्थिक रूप से एकदम तंग हो गया पुर्ण रूप से आर्थिक रूप आर्थिक व्यास्था से तंग हो गए जब भारत के लोगों के पास एकनोमिकल प्रोब्लम होने लगा तब भारत के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ मोर्चा कोड़ा ठीक है तो इसमें कारण क्या कर रहे जो देखिए अंग्रेजी नितियों के वज़ा से भारत में कुटिर उदोग नश्ट हो बढ़त नीति द्वारत चला गया था रपनीति की नाम से जाना जाता है या फिर वेलेजली जो रख सहायक संधी नीति चलाया गया उसके बाद अस्थाई बंदोबस्त लगाए गये मालवाडी बेवस्थाई यानि भूराजस्व कर लगाया गया भूमी पर कर लगाया गया जिसकी वज़ा से किसानों को बहुत अधिक पैसा देना पड़ा और वो कर्ज में डुपते चले गया इस वज़ा से क्या हुआ आर्थिक समस्य लगाया आगले पॉंट में हम इसकी चर्चा करेंगे नेक्ष जो देखो अंग्रेज दौरा नगदी फसल जैसे नीज गरना कपास की खेथी के लिए बाद किया गया अंग्रेजों दौरा किसानों पर ये दबाव डाला गया कि आप नंगदी फसल करिया खासकर निल की खे उपज करवाते थे और इरोपीय कंट्री में ले जाकर उसका निर्यात करते थे तो यह जो था यहां से बहुत जादा सोशन किया गया किसानों का ठीक इसके बाद 1882 में सरकार ने सूती वस्त्र से आयात कर हटा लिए हुआ किया कि भारत में सूती वस्त्र में बहुत सारे लोग कारे करते थे सबसे बड़ा उदोग जो था वस्त्र उदोग था उसमें भी सूती वस्त्र उदोग ठीक है इसमें बहुत सारे मज़दूर कारे करते थे जिसमें भारत का आर्थिक प्रोब्लम सॉल्व होता था उन का बस्त्र का निर्मान करते लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया 1812 में इस सिक्कर हटा लिया और यह जो यहां से सूती बस्त्र था ले जाते थे कपास कपास से तो ऐसा करने से उनुदोग को प्रोफिट होता था अब हुआ क्या है कि भारत का भी कपड़े यहां पर फिखता था और इंग्लेंड से बने कपड़े यहां पर विखते थे लेकिन जब कर हठा लिया गया तो इंग्लेंड के जो कपड़ा थे वह सस्ते होने लगे सस्ता हो गए कर टैक्स नहीं देना था इसलिए सस्ता हो गए तो इनका बिक्री जादा हुआ और ऐसा होने से भारत में जो बस्तरूदोग में लोग सामिल थे उनका रोजगार छिन गया और उनके सामने बेकारी की समस्या उत्पन हो गई ठीक है और इसमें अगला पॉइंट जो देखते हैं उसके बारे में देखते हैं अगला पॉइंट जो इसमें आर्थी कारण में वह भूरा जस्वनीती अंग्रेज द्वारा चलाया गया था इसके ताथ भूमी के द्वारा उनकार लेते थे किसानों से और समय समय पर इसमें बदलाव करके अलग अलग तरीके से उन्होंने अलग अलग नितिया अपनाई और किसानों का फुर्ण रूप से शोषण किया तो इसमें भूरा जस्वनीती में जो पहला था अस्थाई बंदोबस्त था ठीक है अस्थाई बंदोबस्त क्या था तो अस्थाई बंदोबस्त 493 में में 2 49 दोरें और लगाया गया था इसके तहत मालिक होता था फ्यायर कि ऑप ind कि पुंड रुप से मालिक जमिंदारों को बना दिया और कर लेने का जिम्हारी जो था वो सरकार को खुझ कुर्ज देगा वह जमीन दार देता था अब बघुर खर कशिया सदों का था ऐस पर्सेंट अब मेंग्रेजिश को के परिदा देटा था खर एंद्यदारे जो लिए यहां सबस्क्रास ग्वासुलिप दाराई ऑप किसान ROPP प्रतितीन कर्ज में डूबते चले गए उनकी इस्थिती जो है खराब होती चली गई जमिंदार धनी होते चले गए इनकी इस्थिती में इजाफा होने लगा और फिर अग्रेज जो है अधिक साधिक कर लेकर अपना बिजनेस बढ़ाने लगे ठीक है अगला जो था वह रहा तो आड़ी वेवास्ता था अब यहां से क्या हुआ जब अंग्रेजों ने देखा कि जमिंदारों का पूंजी में इजाफा होने लगा बहुत जादा तो उन लोगों यह में जादा से जादा कर लेने के लिए क्या किया कि भूपी का मालिक डिरेक रुप से किसान को बना दिया अब इस ब्यास्था को पीजमें लागू किया ठीकहिए रहत वाड़ी वेवस्था कब लागू कि गई 18 exponent इस वीक में यह टॉमस मुंरो और कैप्टैन रीड द्वारा लगया गया था ठीक है इसमें भूमी का मालिक इसकी विसेस्ता कहते ही कि अब भूमी का मालिक क्या था किसान होता था ठीक है इसमें भूमी का मालिक किसान होता था और रजस्व देने की जिम्धारी भी क्या थी किसानों की थी और यहां पर क्या किया गया जमिनदार थे उनकी इस्तिती खराब होने लगी ठीक है यहां जो जमिनदार किसानों से कर लेते थे भूमी के मालिक हुआ करते थे उनका इस्तिती खराब होने लगा आगे चलते हैं देखते हैं कि जब किसान डाइरेक्ट रूप से कर देते थे अंग्रेजों को तो किसान को तो इतना ही कर्ज देना पड़ा तो यहां पर भी किसानों का पूर्ण रूप से सोशन हुआ कर्ज तले डुबे रहे और मतलब अंग्रेजी बेवस्ता से एकदम नक्षू सोशने अब इसके बाद जब अंग्रेजों को लगा कि नहीं यहां से कर कम मिल रहा है क्योंकि किसी कि किसान के पास ज्यादा जमीन हैं किसी के पास कम हैं तो कम किसान वाले कम कर दे रहते ज्यादा वाले ज्यादा दे रहते तो इसमें सुधार के लिए क्या किया गया महाल वाड़ी बेवस्ता अपनाया गया महाल का मतलब होता है महला गाउं ठीक है तीस बेवस्ता के तहत क्य इसी करता था खेती करता था और वहां के किसान पूरे गाउं के किसान मिल के अंग्रेजों को कर दे देता है इससे क्या हुआ कि पूरे जमीन से वह कर लेने लगे किसान और किसानों की किसान नहीं अंग्रेज और अंग्रेजों की स्थिति और ज्यादा खराब होने लगी ठीक अच्छा महालवाड़ी वेवस्था को लागू किया था 1822 इसमी में हॉल्ट मैकेंजी ने और इसको पुन रूप से अगर लागू की बात करें इसको कर सकते हैं सुरुवात किया था और पुन रूप से लागू मार्टिन वर्ड ने किया था ठीक है तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि समय समय पर चेंज करके भूराजा सुनिती को अपनाय गया और किसानों का पुन रूप से सोचन किया गया फिर उदर सुतिवत्र में बताए कि वहां से सोशन किया गया फिर भारत के लोगों को सोशन किया गया तो भारत के लोगों में पुन रूप से आर्थिक समस्या आ गई और इसके बाद भारत के लोगों ने यह सुचा कि अंग्रेजों को हटा देना है और यहां से भारत के बढ़े कि भारत में राष्ट्वाद का तीसरा करण जो था अंग्रेजी सिक्षा का प्रचार अंग्रेजों ने पश्मी सवेता को बढ़ावा की लिए बहारत के लोगों में अंग्रेजी सिख्षा का परचार किया और यह उनके लिए गहा तक शावीत हुआ हुआ कि इस सिख्षा के मादम से भारत के लोगों को ठीक है रूसोग वाल्तेयर मेजनिक गैरी वालडी जैसे दार्शिनिकों का अधियन करने के मिला ठीक है इसके बाद अंग्रेजी माध्यम और कहां पर सहायक हुआ तो देखिए इससे पहले भारत जो है बिभीन भासाओं के छोटे-छोटे छित्रों में बटा हुआ था ठीक है अभी भी है कहीं बोजपूरी कहीं हिंदी कहीं तमील कभी मराठी कहीं बंगाली अलग-अलग छित्रो को समझ नहीं पाते थे जान नहीं पाते थे लेकिन अंग्रेजी एक common language आया जिसका परचार समान रूप से सभी छेत्रों में यानि पूरे इंडिया में किया गया और इसका नौलेज जब सभी लोगों को हो गया तो लोग एक दूसरे के भावना को समझने लगे बातों को सम इसके बाद यह भारत की नागरिक में जड़ता को समाप्त कर दिया यानि भारत की लोग जो मुल्रुप से पुराने विचारदारा से संबंद रखते थे उनके विचारदारा को बदलने का विकार अंग्रेजी माध्यम ने किया क्योंकि यहां से इन लोगों को एक और चीज पता चले अमेरिका का सवतंत्रता संग्रामram, ठीक है तो लोगों में कहीं न कहीं यह चीज होने लहीं कि अगर अमेरिका जो है ब्रियांसे सवतंत्र हो सकता है तो हम लोग भी हो सकते हैं ठीक है इस वज़़ा से यह एक मुक्भ कारण रहा भारत के राष्टवाद प्रचours अंग्रेजी शिक्षा का परचार ठीक है बाकी और वी कारण है जिसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे तब तक कलिए धन्यवाद हम लोग देख रहे थे class 3 का history chapter 4 जिसमें हम लोग पढ़ रहे थे राष्टवाद के उध्य कारण जिसमें हम लोग ने तीन कारण देखा था आज हम लोग चोथे कारण पर देखेंगे जो है मध्यम बरक का उदै ह бег न हुआ क्या था हमने लाश्ट कारण जो बताया था वो था अंगरे जी सिख्छा का परचार बहाउज पारत में अंग्रेजी सिख्छा का परचार थे पर एक ने बर्क का उदै यह से मध्यम बरक का आ गया यह लोग कौन थे कि अंग्रेजी सिक्षा प्राप्त करके और अंग्रेज के सरकार में जॉब करते थे सरकारी वर्कर थे ठीक है जैसे वकील हो गए डॉक्टर हो गए अध्यापक हो गए हना अंग्रेजी सिक्षा के परचार से नए वर्क का उदय हुआ जो अंग्रेजी सिक्षा प्रा अध्यापक थे जो राष्टवाद के परचार में बहुत सहायक हुए कैसे हुए उसको देखते हैं कि पहले ये लोग जो थे ये सरकार के ही पक्सदर थे का बचव करते थे सरकार के नितियों का बड़ाई करते थे चैसे समय बित्ता गया और यह लोगों को ग्यान जब हुआ और अंग्रेजों की जो नितिया की खामिया थे इनको पता चलने लगी या उनका भ्यूँ था जो भारत का सोशन करना था भारत के जनता को वो पता चलने लगा तब जाकर इन लोगों के दृष्टिकोंड में बदलाव आया और यह क्या हो गया स्वतंत्रता यह समानता के पक् दोक्टर है ना एक और कुश्चन आता है कि पहले यह क्यों सरकार के पक्षदर थे क्योंकि इनको सरकार की नितियों का पता नहीं था और फिर बाद में यह क्यों मतलब भारत के पक्षदर बन गया राष्टवाद के परचार के पक्षदर बन गया तो धीरे-धीरे सरकार की निती आप पता चलने लगी उनकी मतलब जो कमिया थी या फिर कहें कि भारत का सुर्षन करने वाला निती था पता चलने लगा तो फिर ये पक्षदर बने और फिर राष्टवाद के परचार में इन लोगों ने बहुत ज्यादा साहता किया ठीक है नेक्स्ट देखते हैं नेक साहितें समाचार पत्रों का योगदान मुख रूप से इनका बहुत बड़ा योगदान रहा ठीक है भारत जो था छोटे छोटे रियास्तों में विवाग था उन छोटे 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 रियास्तों में छोटे छोटे गाउं थे जहां तक सभी खबरे नहीं पहुँश पाती तो क्या हुआ समाचार पत्र के माध्यम से या पुश्टकों के माध्यम से सभी कोनेमे या भारत के सभी कोने में यह समाचार जाने लगा कि अंग्रेज की नितिया जो है वो सही नहीं है ठीक है इसी क्रम में बहुत सारे लेखक हुए जो अनेक तरह के समाचारपात्रों के माध्यम से सरकार की नितियों का उलेख करते थे ठीक है और वो जनता तक महुचाने का कारे करते थे उसी क्रम में अगर हम देखें तो साहित राष्ट्रिय चितना के जगरी करने में प्रेस और साहित का बहुत युगदान था ठीक है इसमें उनेश्वी सताब्दी कुत्राद में अंग्रेजी और अनेक भसाओं में भारत के अनेक भसाओं में ऐसे बंगाली हो गया तमील हो गय यह पीर हिंदी हो गया सभी बसाओं में सबने अपना-पना पत्र प्रकासित कि उसमें जो महतपूर्ण था उसको हमने नूट किया है जैसे धिशिज घ करेंद ह door हिंदू पेट्रियार्डेः डुझे दोru दोरा लीखा समाच्यार पत्र था हिंदू जी एस अईयर एम वी रघवाचारी इसके बाद केशरी यह मराठा बाल गंगाधर तीलग बहुत फेमस है अमरित पजार पत्रिका सिसिर कुमार घोस इंडियान मिरर द्वारकाना टैगोर बंग दर्शन बंकिम चंद चटर जी इनका और भी बुक है जहां से राश्ट्री गी लिए गया था असके बाद भारत दुर्दसा भारत उंद्य हरिश्चंद्र इंडियान स्ट्रागल सुवाश्चंद्र बोस संबाद कुमैदी राजा राम मोहन राय यंग इंडिया हिंसोराज नव जीवन महत्मा गांदी और बहुत सारे पत्र हैं लेकिन हमने कुछ इंपो अंग्रेजों ने कैसे भारत को मतलब सोशन करने का काम किया और उस टाइम पर यह जनता के बीच जाता था जनता पढ़कर अंग्रेजों के प्रती घ्रणा उत्पन करती थी और मन में देश प्रेम यानि राष्टवाद की भावना उत्पन होती थी तो कुल मिलाकर इनका भ अगला जो पॉइंट है वो है समाजिक दार्मिक सुधार अंदोला ठीक है यह भी बहुत इंपोर्टेंट था क्योंकि इस अंदोलनों के द्वारा जो था भारत की लोगों में जो पहले से कुर।िया बैठी हुई थी या फिर जिसको कहा है कि अंग्रेजों के प्रति भावना बैठी थी उसको खतम किया गया ठीक है और नए-नए संस्थाओं का उद्धर हुआ नैने संस्था में अंग्रेजों की नितियों का विवेचना किया गया, उनकी आलोशना की गई और फिर वहां से लोगों में चितना जगाए गई इसमें जो पॉइंट होगा उसको देखेंगे 19 सताबदी के समाजी के धार्मी का अंदोलन का राष्टवाद के उदय में अत्याधिक परभाव रहा है, इन अंदोलनों के फल सरु भारत के कुरितियों का परदा फास किया गया और लोगों में नहीं चितना जगाए गया, जैस इसे लोगों का जो माइंड डेवलप हुआ, वो अपने देश के बारे में सोचना शुरू किये और इन ही सब के द्वारा भारत के लोग में अंग्रेजों के प्रती बिरूद की भावना जगी, इसके बाद इन से रिलेटेड जो लोग थे उन में राजा राम मोहन राय, रा पूर्ण भूम का निवाए, इन लोगों ने क्या किया कि अपना अपना एक संस्था बनाया और संस्था से बहुत सारे लोगों को जोड़ना शुरू किया, और उन लोगों में अंग्रेजों की जो नीतिया थी, उनका अलोचना शुरू किया गया, कि अंग्रेज जो है भार दूर्द तक जाकर परचार किया घाओं में देहात में सभी जगह पे इन लोगों ने परचार किया इससे क्या हुआ कि सभी जनता के बीच अंग्रेजों के खिलाफ भावना जागरित होई और अपने देश के प्रेम की भावना जागर इनमें जो इंपोर्टेंट संस्था थी वह है बेदान्त कॉलेज आत्मिय सभा और आर्श समाथ इन तीनों का इन तीनों संगठन का संस्थापक राजाराम मोहन रहे थे खासकर आत्मिय सभा और बेदान्त कॉलेज जो था वो मुख रूप से अंग्रेजों की अलोचना करने वाला ही सभा था इससे जुड़े सभी और भारत के किसानों का मजदूरों का सबका सोचन कर रहे हैं इसके बाद ब्रह्म समाज दयानंसर सोती बेद समाज के सवनंद सेन बेलूर मठ स्वामी विवेका नंद राम कृष्ण प्रमंस तक्तबोधनी सभा राम कृष्ण प्रमंस भी स्वामी विवेका नंद तक्तबो भारत का संस्था पर कोन थे इस तारे इंपोर्टेंट इसके बाद सत्यों सोधक समाज जो तीवा फूले विशु भार्ति रविद नाठावूर्थ इस सारे संस्थाओं का वर्क यहीं था कि अंग्रेजों की नितियों का उलेक भारत के लोगों में करें कि कैसे वह अपनी नि लोगों तक प्रवाव पहुंचा और फिर लोगों में अंग्रेजों के प्रति घिर्णा अपने देश के प्रति राष्टवाद की भावना का जगरिती हुआ इस तरह से इसका महत्पून योगदान रहा समाजिक धार्मिक सुधार अंदोलन का भारत के राष्टवाद के उद्धे में ठीक है अब देखते हैं अगला पॉइंट जो है वो इस तरह से है पच्चमी सबेता संस्किर्ती से संपर्ग भारत के लोगों को पच्चमी सबेता से से जब ऑऊगत कराए गया तो उन लोगों को इसका ग्यान हुआ तब भारत के के लोगों ने यह सुच्चा कि अगर अमेरिका बिटेन को हरा सकता है तो हम क्यों नहीं हरा सकते हैं जपान जैसा चोटा देश चाइना को रुशकों हरा सकता है तो हम ब्रिटेन को क्यों नहीं हरा सकते हैं और इस तरह से भारत के लोगों में राष्ट्रिय चितना की बावना जगी और इसमें कोई पॉइंट नहीं है जिसको हम लोग लिख सकेंगे आठ नमबर जो होगा वह प्राचीन संस्कृति का घ्यान भारत के हमेने abad के लोगों को प्राचीन संस्कृति से औउगत कराया गया और पहले के संस्कृति से लोगों नहीं यह सचा कैसे पहले के लोग अपने रियास्टों का अपने सीमा का बष्ण करने के लिए देश प्रेम की भावना रखते थे चोटे छोटे राजाबी की पड़े-बडे राजा से लड़जाते थे ये कैसा था जैसे कलिंक कर जूद था जो मतलब असोक से लड़गए था कलिंक का राजा खारवेज जो था इस तरह से बहुत सारे चीजों को और खत कराएगा फिर इसमें बहुत बहुत सारे एरोपिये राइटर जो थे लोग थे चिंतन करने वाले लोग थे जैसे बिलियम जोन्स मैक्स मुलर मुनियर बिलियांस चार्ल्स विलकिंसन और बहुत सारे भारती विद्वान भी इस तरह की चीजों में सामिल थे इसके बाद स्यू आटिक सोसाइटी और बंगाल जिसकी अस्तापना जो बिलियम जोन्स ने की थी इसने बहुत सारे भारती प्रचीन ग्रंतों का अनुबाद अंग्रेजी और अनेक लेंग्वेजों में कराया इस संस्था ने ठीक है जिसका परभाव सीधे तोर पे भारत की पर पड़ा आठ नंबर जो है बहुत इंपोर्टेंट प्राजातिय बिभेद की नीती अंग्रेजों ने भारत के लोगों के सांथ प्रजातिय बिभेद की नीती अपना ही प्रजातिय बिभेद का मतलब वह अंग्रेजी लोगों को या जो ब्रिटेन के निवासी थे उनको ज्यादा सक्षम समझते थे भारत के लोगों से भारत के लोगों को बहुत जगहों पर बैन कर दिया गया था वहां उनका परवेश वर्जित था और ये बहुत दुर्वेहार किया जाता था भारत के लोगों के साथ ठीक है अब कहां कहां पर परवेश वर्जित था वह भी हम लोग देख लेते हैं है यूरोपीए कलब में परवेश नहीं मिलता था भारत की लोगे धुसरा रेल्लय चम्हाटी की म這種 में सफ़र नहीं पॉटेंट है रेलवे के प्रतम स्रेणी में भारत की लोगों का टिकट नहीं मिलता था भारत के लोग जो भारती मूल की निवासी थे रेलवे के प्रतम स्रेंडी के डिबों में वो सफर नहीं कर सकते थे ठीक है उसमें सिर्फ अंग्रेज कर सकते थे यह बहुत बड़ा प्रजातीर विवैद था उसके बाद भारती न्याधीश क का सुनवाई नहीं कर सकते थे अंग्रेजों का यह रूल था कि अंग्रेजी मुकादमा का सुनवाई सिर्फ अंग्रेजी न्याधीश करते थे इसलिए कहीं न कहीं न्याधीशों में यह जो इन इस बिबों में सफर नहीं कर पाते थे उन लोगों में अंग्रेजों के प्र प्रेवेस्ट नहीं दिया जाता था भारती लोगों को बहुत सारे एक्जाम लेने के बाद या तो उनको फेल कर दिया जाता था या फिर अकारण ही उन्हें हटा दिया जाता था एक ब्यक्तितेज सुरेंद्रनाथ बनर जी इनके साथ भी ऐसा ही किया गया था इनको बीना ताज का बाद सावी बोला जाता है सुरेंद्रनाथ बनर जी को बीना ताज का बाद सावी बोला जाता है इनके साथ भी अंग्रेजों ने ऐसा ही कुछ किया जिसके वज़ा से भारत के लोगों में अंग्रेजों के प्रतिक घ्रणा का बहुना जगा और राष्ट्री चेतना की बहुना अपने अंदर जगी और यह बहुत बड़ा कारण रहा भारत में राष्टबाद के उध्य का कारण का भारत के लोगों में ठीक है तो आज इतना ही मिलते हैं फिर नेक्की वीडियो में अंग्रेजों प्रतिक अंग्रेजों में अंग्रेज़ जब प्रतिक बड़ा स्सम्सादукиर की यहाईं अंग्रेजार स्टारत की बहुत बहुत थे प्रतिक हैं आजारत हैं लोग।